सभी को नमस्कार। राज्य स्तरीय ऑनलाइन कक्षाओं में आप सभी का स्वागत है। बच्चों, आज हम पढ़ रहे हैं इस समय कॉमर्स विषय और कॉमर्स विषय के अंतर्गत हम कक्षा ग्यारहवीं के लिए लाए हैं व्यवसाय अध्ययन। तो चलिए हम अपनी कक्षा का प्रारंभ करते हैं। बच्चों, पिछले पीरियड में हम पढ़े थे व्यवसाय क्या है, उसका अर्थ, प्रकृति और उद्देश्य। एक बार बहुत ही संक्षेप में आपको लिए, आपके लिए फिर से इसका रिवीजन कर देती हूँ। कोई भी आर्थिक क्रिया जो व्यक्तियों द्वारा संचालित की जाती है, जो निरंतर रूप से की जाती है तथा वैध होती है, जिसका उद्देश्य लाभ कमाना होता है, वो व्यवसाय कहलाता है। इस तरह से बात स्पष्ट है कि आर्थिक क्रिया वैधानिक और निरंतरता ये व्यवसाय है। अब आपको बताना चाहूँगी कि व्यवसाय करने वाला प्रत्येक व्यक्ति व्यवसायी कहलाता है और ये व्यवसाय एक व्यक्ति भी कर सकता है, दो व्यक्ति एक साथ मिलकर भी कर सकते हैं और व्यक्तियों का समूह भी व्यवसाय को संचालित कर सकता है। तो इस तरह से व्यवसाय कितने व्यक्तियों द्वारा संचालित किया जाता है, इसके आधार पर व्यवसायिक संगठन के प्रारूप तय किए जाते हैं। आज हम पढ़ रहे हैं इकाई दो, व्यवसायिक संगठन के प्रारूप। और इस व्यवसायिक संगठन के अंतर्गत बहुत सारे प्रारूप प्रचलित है। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे एकल स्वामित्व। तो बच्चों, एकल स्वामित्व जिसको कि इंग्लिश में कहते हैं सोल प्रोप्राइटर, स्पष्ट है नाम से, एक व्यक्ति द्वारा संचालित किए जाने वाला व्यापार या व्यवसाय एकल स्वामित्व कहलाता है। प्रबंध शास्त्री एल बोर्न ने क्या कहा है, इसे हम देखते हैं। स्क्रीन पे लिखा है कि जो एक व्यक्ति द्वारा प्रारंभ व संचालित किया जाता है, इसका अर्थ है कि व्यवसाय का संचालन एक व्यक्ति द्वारा किया जाएगा, प्रारंभ एक व्यक्ति द्वारा किया जाता है, वही व्यक्ति समस्त वित्तीय एवं प्रशासकीय उत्तरदायित्वों को निभाता है। वित्तीय उत्तरदायित्व माने धन की व्यवस्था करता है, प्रशासन भी वही व्यक्ति करता है तथा आवश्यकता अनुसार अपनी सहायता के लिए सहायक नियुक्त करता है। इस प्रकार एल्बोर्न ने कहा है कि एक व्यक्ति ही समस्त उत्तरदायित्वों का निर्वहन करता है और यदि उसको अपने व्यवसाय में आवश्यकता पड़ी तो वो सहायक को, असिस्टेंट को या किसी प्रतिनिधि को नियुक्त भी कर सकता है। तो एल्बोर्न के अनुसार ये एकाकी स्वामित्व है। आप स्क्रीन पे देखेंगे, अभी पिक्चर भी आपको स्क्रीन पे दिखाई देगा।
कि एकाकी व्यापार या एकाकी व्यवसाय इस तरह के होते हैं। और इस तरह हम कह सकते हैं कि एकाकी व्यवसाय को व्यक्तिगत साहसी भी कहते हैं। व्यक्तिगत साहसी इसलिए क्योंकि व्यक्ति व्यक्तिगत रूप से साहस करता है। इसी को हम एकल स्वामी भी कहते हैं, एकाकी स्वामित्व भी कहते हैं और इसे व्यक्तिगत व्यवस्थापक, इन सभी नामों से इसको जानते हैं या पुकारते हैं। आगे हम देखते हैं प्रबंध शास्त्री डॉक्टर जॉन ए शुबिन, ये एक प्रसिद्ध प्रबंध शास्त्री है। इन्होंने कहा है कि एकाकी स्वामित्व वाले व्यवसाय के अंतर्गत एक ही व्यक्ति व्यापार का संगठन करता है, वही स्वामी होता है तथा वही अपने नाम से व्यापार को चलाता है या व्यापार को करता है। इस प्रकार शुबिन ने भी स्पष्ट कर दिया है एकाकी स्वामित्व कौन होता है। आप एकल स्वामित्व के बहुत सारे चित्र स्क्रीन पे देखेंगे वन बाय वन। हम आगे देखते हैं और परिभाषा। एक प्रबंध शास्त्री प्रबीन प्रसिद्ध प्रबंध शास्त्री, उनका नाम है एम आर रनल। अब एम आर रनल ने क्या कहा है कि एकाकी स्वामी वह व्यक्ति होता है जो अपने जोखिम पर व्यवसाय का संचालन करता है। बहुत ही शॉर्ट और छोटी सी परिभाषा, सुंदर सी परिभाषा है। इन्होंने एक बात कही है महत्वपूर्ण से कि जो अपने जोखिम पर व्यवसाय का संचालन करता है। जोखिम का अर्थ आपको बताना चाहूंगी कि लाभ हो चाहे हानि हो, ये जिम्मेदारी उस व्यवसायी की ही होती है। इस प्रकार अपने जोखिम पर वह व्यवसाय का संचालन करता है। एक बी बी घोष, ये भी एक प्रबंध शास्त्री हैं और इन्होंने क्या कहा ये देखते हैं कि वह व्यवसाय का अकेला स्वामी होता है। चूंकि एक व्यक्ति करता है इसलिए वो अकेला स्वामी होगा, वही व्यवसाय का प्रबंध नियंत्रण करता है। प्रबंध भी वही करेगा और नियंत्रण भी वही करेगा, इसलिए वो व्यवसाय का अकेला स्वामी होता है। इसके अलावा कोई भी स्वामी नहीं होते। स्पष्ट हो गया परिभाषाओं से कि एकाकी व्यवसाय या एकाकी व्यापार में एक ही व्यक्ति व्यापार का स्वामी होता है, वो अकेला उस व्यवसाय का हकदार होता है, लाभ हानि के लिए वह स्वयं ही जिम्मेदार होता है। अब बच्चों, परिभाषाओं के बाद हम आगे देखेंगे एकाकी व्यापार की विशेषताएं या लक्षण, features of sole trading, sole proprietorship. पहली इसकी प्रमुख विशेषता है कि व्यवसाय का सरल स्वरूप या व्यवसाय का सरल रूप। बच्चों, इसके बारे में आपको बताना चाहूंगी कि एकाकी व्यापार व्यवसाय का सबसे सरल रूप है, विश्व का सबसे प्राचीनतम रूप है और सबसे आसान तरीका है एकल व्यापार।
इसको सरल इसलिए कहा जाता है क्योंकि एक व्यक्ति किसी की सलाह के बिना, किसी से विचार विमर्श किए बिना अपनी इच्छा अनुसार व्यापार का चयन कर सकता है, व्यापार का संचालन कर सकता है और लाभ कमा सकता है। इसलिए ये इसे सबसे सरल स्वरूप कहा जाता है कि आपको इसके बारे में बताना चाहूँगी कि जब से मानव सभ्यता का विकास हुआ है और मनुष्य परिवार बनाकर रहना सीखा है, तब से ही एकाकी व्यापार का प्रचलन प्रारंभ हो गया है, माने जब से वस्तु विनिमय प्रणाली का प्रारंभ हुआ है। इसीलिए कहा जाता है कि ये सबसे प्राचीन स्वरूप है और सबसे आसान स्वरूप है। इसके लिए किसी भी तरह के प्रशिक्षण की आवश्यकता नहीं होती, किसी भी तरह के विशेष ज्ञान की आवश्यकता नहीं होती। व्यक्ति को जो आता है उसी के आधार पे वो अपने व्यवसाय का संचालन कर सकता है। दूसरी विशेषता है व्यवसाय की स्वतंत्रता। व्यवसाय की स्वतंत्रता का अर्थ है कि प्रत्येक व्यक्ति अपनी इच्छा अनुसार स्वतंत्रता पूर्वक व्यवसाय का चयन कर सकता है। वो व्यवसाय शर्त सिर्फ यही है कि वैध होना चाहिए और सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त होना चाहिए। अवैध या गलत वस्तुओं का व्यवसाय जिससे समाज को हानि होती है, इसे हम व्यवसाय नहीं करेंगे, इन चीज़ों का व्यवसाय नहीं करेंगे। समाज को जिससे लाभ होगा और समाज के हित में होगा, वो कोई भी वस्तु या सेवा का व्यवसाय हम कर सकते हैं। इस तरह इसकी दूसरी प्रमुख विशेषता है व्यवसाय की स्वतंत्रता। तीसरा प्रमुख इसका लक्षण है पूर्ण नियंत्रण। पूर्ण नियंत्रण का अर्थ यह है कि प्रत्येक एकल व्यवसायी या एकल स्वामी अपने व्यवसाय पर पूर्ण रूप से नियंत्रण रख सकता है, क्योंकि व्यवसाय का प्रबंध कैसे करना है, इसका संचालन कैसे करना है, इसकी देखरेख कैसी करनी है, दुकान की सजावट, विक्रय, ये सभी चीजें स्वामी अपने हिसाब से करता है और इस पर किसी का भी कोई जोर जबरदस्ती, दबाव या प्रेशर नहीं रहता। इस व्यवसाय पर व्यक्ति का स्वयं का नियंत्रण रहता है, इसलिए इसे पूर्ण नियंत्रण कहा जाता है और यही इसका एक महत्वपूर्ण लक्षण है। चौथी विशेषता है असीमित उत्तरदायित्व। असीमित उत्तरदायित्व का अर्थ है कि एकाकी स्वामित्व पर, एकाकी स्वामित्व जो होता है इसके उत्तरदायित्व यानी दायित्व, जिम्मेदारी सीमित नहीं होती, असीमित होती, बहुत सारी जिम्मेदारियां होती है। और बहुत सारी का अर्थ यह है कि इसकी हम गिनती नहीं कर सकते। गिनती इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि व्यवसाय के जितने भी कार्य है, प्रारंभ से लेके माने उनकी शॉप को ओपन करना, खोलने से लेके बंद करने तक के जितने भी काम हैं, सारे काम, सारे क्रियाकलाप, हिसाब किताब, क्रय विक्रय, दुकान का मैनेजमेंट करना, अपने शॉप के कर्मचारियों की देखरेख करना, सारी जिम्मेदारियां तो इसको निभानी है। उसके साथ साथ असीमित का अर्थ यहाँ पर यह भी है कि अगर हमारे व्यवसाय से जाने अनजाने में समाज के किसी व्यक्ति या किसी सदस्य को हानि हो गई है, नुकसान हो गया हो, तो उस नुकसान के कारण अगर कोई दावा कर देता है, कोई तृतीय पक्ष दावा कर देता है, तो इसकी भरपाई एकल स्वामित्व को करनी पड़ती है। और इसीलिए कहा जाता है कि एकाकी स्वामी को सिर्फ़ उसका व्यवसाय ही नहीं, आवश्यकता पड़ने पर उसके घर की भी संपत्ति अपने व्यवसाय में लगानी पड़ती है। माने हानि की दशा में अपनी घर की संपत्ति, अपनी निजी संपत्ति को भी बेचकर व्यवसाय में लगाना पड़ता है, इसलिए इसको कहा जाता है असीमित उत्तरदायित्व। और एकाकी स्वामित्व ऐसा होता है कि अपने व्यापार को सजाने के लिए, आकर्षक बनाने के लिए कई तरह के अपने शॉप पे स्लोगन लिखता है, कई तरह के आकर्षक वाक्य लिखते हैं, कई तरह से सजावट करते हैं ताकि ग्राहक अधिक से अधिक उनके पास आकर्षित हो और अधिक से अधिक मात्रा में उनके पास आए और अधिक से अधिक लाभ कमाए। आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे इस तरह के चित्र। इसकी हम अगली विशेषता देखते हैं पाँचवें नंबर पे कि व्यवसाय एवं स्वामित्व में कोई अंतर नहीं। अब व्यवसाय और स्वामित्व स्वामित्व तो व्यवसायी का होता है और व्यवसाय यानी जो व्यवसाय करता है, चूँकि एक ही व्यक्ति व्यवसाय करता है, वह स्वयं उसका स्वामी होता है। इसलिए हम व्यवसाय और स्वामित्व को अलग अलग नहीं कर सकते। जिस किसी वस्तु या सेवा का वो व्यवसाय कर रहा है, हम उस वस्तु या सेवा के नाम से उसे जानते हैं, हम उसे अपने व्यक्तिगत नाम से बहुत बार नहीं जानते। इसलिए हम कह सकते हैं कि व्यवसाय और स्वामित्व में कोई अंतर नहीं, वो दोनों एक ही माने जाते हैं। छठवीं इसकी विशेषता है पूंजी पर एकाधिपत्य। इसका मतलब है कि व्यवसाय में जो भी पूंजी लगाई जाती है, उस पूंजी पर पूरा पूरा एकाकी स्वामी का ही अधिकार होता है। वो जब चाहे तब अपने व्यवसाय से आहरण कर सकता है, जब चाहे अपनी व्यक्तिगत पूंजी, अपनी व्यक्तिगत संपत्ति को अपने व्यवसाय के लिए लगा सकता है। इसलिए कहा जाता है कि पूंजी पर उसका एकाधिपत्य होता है। सातवीं विशेषता है इसकी वैधानिक औपचारिकताओं से मुक्ति। वैधानिक औपचारिकताओं का अर्थ है कि व्यापार करने के लिए, व्यवसाय करने के लिए कई तरह की वैधानिक औपचारिकताएँ होती हैं, लेकिन ये एकाकी व्यापार या एकाकी व्यवसाय के लिए किसी तरह की वैधानिक औपचारिकताएँ नहीं होती। हाँ, कुछ व्यवसाय हैं जिसके लिए हमको लाइसेंस प्राप्त करना रहता है, जैसे दवाई दुकान, पटाखों की दुकान, इसके लिए। लेकिन प्रायः अधिकांश एकल व्यवसाय के लिए और वैधानिक औपचारिकताएँ बहुत ही कम होती है, सीमित होती है या नहीं के बराबर होती है, जिसे एक सामान्य, बहुत सामान्य थोड़े पढ़े लिखे व्यक्ति इसे अपना सकते हैं और अपना व्यवसाय प्रारंभ कर सकते हैं। आठवीं इसकी प्रमुख विशेषता है सीमित कार्यक्षेत्र। एकाकी व्यापार का कार्यक्षेत्र सीमित होता है क्योंकि वो एक अकेला स्वामी होता है।
और उसको सिर्फ़ अपने आसपास के ग्राहक ही जानते हैं, दूर दूर तक इसकी पहचान नहीं होती क्योंकि आसपास के व्यक्ति ही इनसे संपर्क करते हैं। नौवा है प्रारंभ एवं समापन सरल है, इसलिए कहा जाता है क्योंकि व्यक्ति अपनी इच्छा से इसका प्रारंभ करता है। कुछ दिन तक व्यापार का संचालन करने के बाद उसे ऐसा लगता है कि इसमें लाभ नहीं हो रहा है तो उसे समाप्त भी कर देता है। माने इसको समाप्त करने के लिए भी किसी से विचार विमर्श की आवश्यकता नहीं होती। दसवें नंबर पे अन्य लक्षण ये है कि विशिष्ट व्यवसाय के लिए ये उपयोगी है, जैसे कलात्मक व्यवसाय हो गए, व्यक्तिगत जिसमें रुचि और व्यक्तिगत साहस की आवश्यकता होती है, उसके लिए व्यवसाय बहुत उपयोगी है। कार्य और परिणाम में प्रत्यक्ष संबंध होता है कि भाई जितनी ज़्यादा मेहनत करेंगे उतना ज़्यादा लाभ मिलेगा, प्रत्यक्ष संबंध है। लाभ हानि पर इसका एकाधिकार होता है, लाभ होगा तो उस स्वामी का होगा और हानि होगी तो भी उस एकाकी स्वामी की होगी, इस पर इसका पूरा अधिकार होता है। तो बच्चों ये तो हो गए एकाकी स्वामित्व या एकाकी व्यवसाय के लक्षण या विशेषताएँ। अब हम आगे देखते हैं कि एकाकी स्वामित्व का महत्व या लाभ, इंपॉर्टेंट या एडवांटेज। अब इसमें भी हम देखते हैं कि इसके महत्व या लाभ को हम मुख्य रूप से चार भागों में बांट सकते हैं। ये चार भाग आपको स्क्रीन पे भी दिखाई दे रहे हैं। सबसे पहला स्थापना संबंधी लाभ या महत्व, दूसरा है प्रबंध संबंधी लाभ या महत्व, तीसरा है आर्थिक महत्व या लाभ और चौथा है सामाजिक महत्व या लाभ। अब इन सभी बिंदुओं पर हम थोड़ा विस्तृत से अध्यापन करते हैं। सबसे पहला है स्थापना संबंधी लाभ या महत्व। इसमें सबसे पहला बिंदु है प्रारंभ और समापन सरल। ये इसकी एक महत्वपूर्ण विशेषता है और विशेषता के अंतर्गत बता चुकी हूँ कि प्रारंभ करते समय भी बहुत आसानी से प्रारंभ कर सकते हैं, समापन करना है तो भी हम अपनी इच्छा से तुरंत ही समापन कर सकते हैं, माने इसमें किसी के भी परमिशन की अनुमति को कोई जरूरत नहीं होती। दूसरा इसका लाभ या महत्व है व्यवसाय का चयन वो अपनी इच्छा अनुसार कर सकता है, जिसमें जिस व्यवसाय में जिस व्यापार में व्यक्ति की रुचि है उसे वो चयन कर सकता है और लाभ कमा सकता है। तीसरा है स्थायित्व। अब ये एकाकी व्यापार का एक महत्वपूर्ण लाभ या महत्व इसलिए कहा जाता है स्थायित्व क्योंकि ये स्थायी रहता है। जो कोई व्यवसाय एक व्यक्ति अपना लेता है यदि उसमें लाभ कमाता है और अधिक से अधिक लाभ कमाने की चाहत से उस व्यवसाय में वो बड़े तन मन धन से कार्य करता है, मेहनत से कार्य करता है, दिन ब दिन लाभ बढ़ते जाता है, तो उस व्यवसाय को वो हमेशा के लिए अपना लेता है अपने जीवन के लिए और अपने जीवन के साथ ही साथ अपने परिवार के सदस्य, अपने पुत्रों को भी उसमें सम्मिलित कर सकता है उसमें। और इस तरह से ये स्थायित्व रहता है कि एक बार एक व्यक्ति ने व्यवसाय संचालित कर लिया, लाभ कमा रहा है, तो उस व्यवसाय को लंबे समय तक निरंतर जारी रख सकता है।
चौथा इसका एक लाभ है लचीलापन। लचीलापन का अर्थ यह है कि स्वामी अपनी इच्छा से जब चाहे तब इस व्यवसाय को, इसके आकार को बढ़ा सकता है। अगर व्यवसाय को बढ़ा दिया और इसे नहीं संभाल पा रहा है तो इस व्यवसाय को सीमित भी कर सकता है। माने कम या ज़्यादा करना, इसके आकार को व्यापक करना और सीमित करना, ये व्यवसायी के, उसके स्वामी के हाथ में होता है, इसलिए इसमें लचीलापन का भी एक गुण होता है। छठवां इसका लाभ है वैधानिक औपचारिकताओं से मुक्ति। किसी भी तरह से कानून या औपचारिक, कानूनी औपचारिकताएँ नहीं करनी पड़ती हैं। हम आराम से अपने व्यवसाय का संचालन कर सकते हैं और किसी तरह का इसमें बंधन या रोक टोक नहीं होता। दूसरा इसका लाभ या महत्व का एक बिंदु है प्रबंध संबंधी लाभ। अब प्रबंध संबंधी लाभ में भी बहुत से बिंदु है, इसको हम देखते सबसे पहले कार्य में लगन। कार्य में लगन का अर्थ है कि एकाकी व्यापार में एक ही व्यक्ति व्यापार का स्वामी होता है, उसे पता है कि ये व्यवसाय मेरा है, इसलिए बड़े ही लगन से, मेहनत से, निष्ठापूर्वक कार्य करता है। उसे पता है कि हम इस व्यवसाय में जितनी मेहनत करेंगे, जितने अच्छे से कार्य करेंगे, उतना ही अधिक लाभ होगा। तो इस प्रकार अधिक से अधिक लाभ कमाने की प्रेरणा से वो बहुत ही परिश्रम से कार्य करता है और अपने व्यवसाय को आगे बढ़ाने की कोशिश करता है। दूसरा इसका लाभ है गोपनीयता। गोपनीयता का अर्थ है कि हमारे व्यवसाय या अपने व्यापार से संबंधित जानकारी किसी और को न बताना या न पता चलने देना, गुप्त रखना। तो एकाकी व्यवसाय में एक ही व्यक्ति उसका स्वामी होता है, उसका हिसाब किताब उस स्वामी के ही पास होता है, लेन देन उस स्वामी के पास होता है, आर्थिक रोकड़ संबंधी जानकारी भी उसी के पास होती है, क्रय विक्रय स्टोर सभी चीजें उसको पता होती हैं और अकाउंट भी वो स्वयं ही मेंटेन करता है। तो इस तरह से वो उसके व्यवसाय में गोपनीयता का गुण होता है कि जो बात वो व्यवसाय के संबंधित कोई बातें किसी को अगर न बताना चाहे तो वो आराम से गुप्त रह सकती है, बड़े लंबे समय तक गुप्त रह सकती है। तीसरा बिंदु है शीघ्र निर्णयन। शीघ्र निर्णयन इसलिए हम कह सकते हैं क्योंकि वही स्वामी होता है और व्यापार में बहुत बार निर्णय लेने की स्थिति आती है कि हम क्या करें, क्या ना करें, क्या करना उचित है, क्या करना चाहिए। तो इस तरह के निर्णय वाली बात जब आती है तब उसे किसी के सलाह की आवश्यकता नहीं होती, वो स्वयं ही निर्णय करता है। इसलिए हम कह सकते हैं कि शीघ्र निर्णयन का भी इसमें गुण है, वो स्वयं निर्णय करके अपने व्यवसाय का हित और अहित को पहचान सकता है और अपने व्यवसाय को आगे बढ़ा सकता है। चौथा गुण है व्यक्तिगत संपर्क। व्यक्तिगत संपर्क भी एक बहुत बड़ा गुण है और व्यक्तिगत संपर्क जितना अधिक होता है, व्यवसाय उतनी ही अधिक उन्नति करता है। तो व्यक्तिगत संपर्क में एकाकी व्यवसाय स्वयं स्वामी होता है, ग्राहक उसके पास स्वयं आते हैं। तो इस तरह स्वामी और ग्राहकों के बीच में सीधा संपर्क होता है। स्वामी अपने ग्राहकों को व्यक्तिगत रूप से पहचानता है और ग्राहक भी उस व्यवसायी को पहचानते हैं। इस तरह व्यक्तिगत संपर्क अधिक होने से ग्राहकों का विश्वास इन पर अधिक होता है। पांचवा इसका और गुण है सतर्कता। सतर्कता यानी सावधानी पूर्वक व्यवसाय करना। प्रत्येक व्यवसायी अपने व्यापार का स्वामी होता है, इसलिए वो सतर्कता से कार्य करता है। उसे पता है कि जरा भी असावधानी हो जाए या लापरवाही हो जाए तो व्यवसाय में नुकसान हो सकता है, इसलिए वो अपने कार्यों को सावधानी पूर्वक करता है। सातवां इसका और गुण है कि व्यक्तिगत ख्याति का लाभ, पैतृक ख्याति का लाभ। पैतृक ख्याति का अर्थ यह है कि पिता द्वारा जो व्यवसाय चलाया जा रहा है, अगर किसी कारणवश पिता उस व्यवसाय को चलाने के लिए असमर्थ है या नहीं चला पा रहे हैं वृद्धावस्था के कारण या मृत्यु के बाद भी, तो उस व्यवसाय को उसके पुत्र चला लेते हैं और इस प्रकार पिता द्वारा अर्जित ख्याति एकाकी स्वामी जो उसके पुत्र को मिल गया है, उसका लाभ उसको मिल जाता है। इस तरह पैतृक ख्याति का भी इन्हें लाभ मिल जाता है। आठवां है संचालन में सरलता। तो व्यवसाय संचालन में भी बड़ी सरलता होती है कि कौन सा काम कब किससे करवाना है, कर्मचारियों को कब रखना है, कब नहीं रखना है, ये सारी बातें इन पर निर्भर करती है, इसीलिए इसको सरलता कहते हैं। तीसरा इसका लाभ या महत्व का बिंदु है आर्थिक महत्व। आर्थिक महत्व में सबसे पहला बिंदु है अल्प पूंजी। अल्प पूंजी का अर्थ है कि कम से कम मात्रा में पूंजी चाहिए। एकाकी व्यापार जब हम करते हैं तो इसके लिए पूंजी बहुत ज्यादा चाहिए ऐसे जरूरी नहीं है। व्यक्ति के पास व्यक्तिगत पूंजी कम है या नहीं के बराबर है या बहुत कम मात्रा में उसको लोन मिल रहा है, तो बहुत थोड़े से पूंजी में भी वो अपना व्यापार प्रारंभ कर सकता है और धीरे-धीरे जैसे-जैसे वो लाभ कमाते जाएगा अपने व्यापार का विस्तार कर सकता है। दूसरा इसका महत्व है आर्थिक महत्व में ऋण प्राप्ति में सुविधा। एकाकी स्वामित्व को यदि अपना व्यवसाय बढ़ाने के लिए ऋण की आवश्यकता होती है तो वो बैंक से या ऋण प्रदान करने वाली संस्थाओं से लोन ले सकता है और उसे लोन उसके अपनी व्यक्तिगत योग्यता, अनुभव के आधार पर उसकी मिल सकता है और उसकी व्यक्तिगत ख्याति, उसकी व्यक्तिगत योग्यता के आधार पर ऋण आराम से मिल सकता है। तो ऋण प्राप्ति में भी सुविधा होती है। तीसरा है इसमें लाभ का विनियोजन। व्यक्ति को अपने व्यवसाय से जो लाभ प्राप्त होता है उस लाभ का विनियोजन, निवेश वो अपने व्यवसाय में कर सकता है। कितने लाभ को व्यवसाय में निवेश करना है ये व्यक्ति पर निर्भर करता है।
इस प्रकार वो अपने लाभ का नियोजन कर सकता है। चौथा इसका महत्व है सामाजिक महत्व। अब सामाजिक महत्व के अंतर्गत और बिंदु है, देखते हैं हम ये कि व्यवसाय का विकेंद्रीकरण। विकेंद्रीकरण का अर्थ है कि व्यवसाय का फैलाव। चूँकि एकाकी व्यापार एक स्थान पे किया जाता है और एक ही व्यक्ति द्वारा किया जाता है, इसलिए बहुत दूर दूर तक या बहुत व्यापक क्षेत्र में व्यवसाय नहीं करता। उस व्यवसाय को में अगर उस व्यक्ति को लाभ अधिक हो रहा है तो उसकी प्रेरणा से अन्य लोग भी उसी तरह का व्यवसाय दूसरे एरिए में, दूसरे पारे मोहल्ले में कर सकते हैं। इस तरह व्यवसाय का विकेंद्रीकरण होता है। दूसरा है रोज़गार के सुअवसर। एकल व्यापार, एकल स्वामित्व वाले व्यवसाय में प्रत्येक व्यक्ति अपना एक स्वतंत्र व्यवसाय कर सकता है और रोज़गार की समस्या का बहुत हद तक समाधान हो सकता है, वो आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर हो सकता है। तीसरा है उपभोक्ताओं की समस्याओं का समाधान। भाई उपभोक्ताओं के पास भी समस्या होती है कि हमको ये वस्तु चाहिए, ये सेवा चाहिए और हमारे निवास के निकट चाहिए, इस तरह की समस्या होती है, घर पहुँच सेवा चाहिए। तो इस तरह से उपभोक्ताओं की समस्याओं का समाधान भी एकाकी व्यवसाय द्वारा बहुत हद तक किया जाता है। सामाजिक महत्व में चौथा है वस्तु की सुगम प्राप्ति। चूँकि एकाकी व्यवसाय प्रत्येक कॉलोनी, पारा, मोहल्ले में बहुत थोड़े थोड़े दूरी में इस तरह के व्यवसाय संचालित किए जाते हैं। इस तरह जिस वस्तु के जिनकी आवश्यकता हो जिन व्यक्तियों को, तो वो आसानी से प्राप्त हो सक, सकती है। बच्चों, अभी आप लोग देख रहे होंगे कि इस महामारी के दौर में हमको बहुत दूर दूर तक नहीं जाना है, हमारे आसपास से ही वस्तुएँ लेना है। तो हम देख रहे हैं कि हमारे आसपास जितने भी एकाकी व्यवसायी हैं, हम उनके पास से हमारी आवश्यकता की वस्तु ले लेते हैं और हमें सुगमता से प्राप्त हो जाती है। पांचवा सामाजिक महत्व है स्वामी को लाभ। जो भी लाभ हो रहा है व्यवसाय से वो स्वामी को लाभ होता है और स्वामी अपने लाभ को अपने व्यवसाय में फिर से विनियोजित कर सकता है, अपने व्यवसाय को बढ़ा सकता है और ये व्यवसाय स्त्री पुरुष कोई भी आराम से चला सकते हैं। तो बच्चों, मुझे लगता है कि आपको एकाकी व्यवसाय के लाभ समझ आ गए होंगे। अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं एकाकी व्यवसाय के दोष या हानियाँ। जहाँ लाभ होते हैं वहाँ कुछ हानियाँ भी हो सकती है, माने आलोचनाएँ भी करने वाले होते हैं। तो कुछ प्रबंध शास्त्रियों ने इसकी हानियाँ, आलोचनाएँ बताई हैं और इसके भी बिंदु हम देखते हैं। सबसे पहले इसके हानि का महत्वपूर्ण बिंदु है अस्थायी अस्तित्व। अस्थायी अस्तित्व का अर्थ यह है कि जब तक व्यापार या व्यवसाय करने वाला व्यक्ति है तब तक उस व्यवसाय का अस्तित्व है। अगर वो व्यवसायी किसी कारणवश व्यवसाय नहीं चला पा रहा है, बीमार हो गया, वृद्धावस्था हो गया या उसकी मृत्यु हो गई, तो कोई आवश्यक नहीं है कि उनके परिवार के अन्य लोग उसके व्यवसाय को संभाल लें। इस तरह व्यवसायी की मृत्यु के बाद उस व्यवसाय का अस्तित्व भी समाप्त हो जाता है। इस तरह से हम कह सकते हैं कि इसका अस्तित्व अस्थायी होता है। दूसरा इसका महत्वपूर्ण एक बहुत ही बड़ा दोष है, उसको हम कहेंगे असीमित उत्तरदायित्व। ये इसकी विशेषताओं में भी बता चुकी हूँ कि जैसे आपको एक चित्र भी दिखाया गया है, एक गुपचुप ठेले वाले। अगर किसी शादी पार्टी में उसने अपने गुपचुप का विक्रय किया, जरा सी असावधानी के कारण उसमें कोई ऐसे दूषित पदार्थ चले गए जिसको खाने से खाने वाली या उपभोक्ताओं को कोई हानि हो गई, नुकसान हो गई, बीमार हो गए या उनके जान की परवाह, जान को दांव में लग गया, लगा दिया गया, माने उनके जान को नुकसान हो गया, इस तरह से कोई बात आती है तो वो उसका हर्जाना या उसकी क्षतिपूर्ति उनके द्वारा, व्यवसायी के द्वारा करने की मांग करते हैं। इस तरह से हम कह सकते हैं कि असीमित उत्तरदायित्व इसका दोष है। तीसरा दोष है सीमित पूंजी। एकाकी व्यापारी अपनी सीमित पूंजी से व्यवसाय संचालित करता है, एक अकेले के पास पूंजी अधिक नहीं होती और व्यवसाय चलाने के लिए तो पूंजी बहुत बड़ी मात्रा में चाहिए रहती है, लेकिन इसकी व्यक्तिगत पूंजी बहुत सीमित होती है या कम होती है, तो सीमित पूंजी भी इसका एक दोष है। फिर है सीमित ख्याति। सीमित ख्याति का अर्थ है कि व्यवसाय एक निश्चित स्थान पर रहता है, व्यवसाय दूर दूर तक संचालित नहीं हो सकता, इसलिए इसकी ख्याति भी सीमित होती है, बहुत दूर तक इनकी प्रसिद्धि नहीं हो सकती। पांचवा इसका हानि का बिंदु है सीमित प्रबंध की क्षमता। भाई एक व्यक्ति व्यापार का संचालन करता है, वही प्रबंध करता है, तो उसकी निश्चित रूप से प्रबंध की क्षमता सीमित रहती है। प्रबंध की गुण कोई आवश्यक नहीं है कि उनमें बहुत अच्छे हो, तो इस तरह सीमित प्रबंध की क्षमता भी इसका एक दोष है। छठवां बिंदु है ठोस निर्णयन का अभाव। बहुत बार व्यवसाय में बच्चों ऐसी स्थिति आती है कि जब व्यवसायी सोचता है कि ये करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, तो इस तरह के निर्णय लेने की जब अवस्था होती है और वो क्या करना चाहिए ये समझ नहीं पाता, तो ठोस निर्णय नहीं ले पाता। तो इस तरह ठोस निर्णय का इसमें अभाव रहता है और कई बार गलत निर्णय से इसके व्यवसाय को भी नुकसान हो जाता है। तो इसी तरह से सतवा, इसमें सातवें नंबर पे बिंदु आता है अति गोपनीयता। तो स्वामी अपने व्यवसाय की हर बात को गोपनीय रखना चाहता है, किसी भी बात को किसी को बताना नहीं चाहता। तो इस तरह अति गोपनीयता होने से होता यह है कि ग्राहक या उपभोक्ता या समाज इनके व्यवसाय पर शंका की दृष्टि से भी देखते हैं, तो यह अति गोपनीयता एक दोष भी इनका हो गया है। आठवां बिंदु है विकासशील व्यवसाय के लिए अनुपयुक्त। जिन व्यवसायों को विकास करना है, बहुत आगे बढ़ाना है, उस व्यवसाय के लिए उपयोगी नहीं है, अनुपयोगी है। नौवां इसका दोष है अनिश्चित जीवन। भाई अनिश्चित जीवन का अर्थ है कि एक व्यवसायी ने अपना व्यवसाय प्रारंभ किया, कोई आवश्यक नहीं कि जी अपने जीवन काल में वो उसी व्यवसाय को अपनाएगा। हो सकता है उस व्यवसाय में उसको हानि हो या उसका प्रबंध और संचालन वो नहीं कर पा रहा है, तो उस व्यवसाय को वो बंद भी कर सकता है। इस प्रकार अनिश्चित जीवन काल इसका एक दोष है। तो बच्चों ये तो हो गए एकाकी स्वामित्व के दोष।
और आज के पीरियड में हम देखे हैं एकाकी स्वामित्व क्या है, इसका अर्थ, परिभाषाएँ, इसका महत्व या विशेषताएँ, गुण और दोष। तो बच्चों, मुझे आशा है कि आपको आज का लेसन अच्छी तरह से समझ आ गया होगा और इसी संबंध में हम आगे आपको गृह कार्य देना चाहते हैं। गृह कार्य में है कि क्या एकाकी व्यवसाय विश्व में सर्वश्रेष्ठ है, अपने पक्ष में तर्क लिखिए। बच्चों, प्रश्न को मैं आपको समझाना चाहूँगी कि क्या एकाकी व्यवसाय विश्व में सर्वश्रेष्ठ है। अब सर्वश्रेष्ठ है ये बात तो आपको पहले भी बताई थी, लेकिन कोई आवश्यक नहीं है कि इसे सभी कोई सर्वश्रेष्ठ ही मानेंगे। तो सर्वश्रेष्ठ है अगर आपको लिखना है तो इसमें आप इसके गुण या महत्व की व्याख्या करेंगे, और अगर आपको लगता है कि ये सर्वश्रेष्ठ नहीं है तो इसमें आप एकाकी व्यापार के दोष की व्याख्या कर सकते हैं। इस प्रकार ये अपने अपने विचारों पर डिपेंड करता है कि ये अच्छा है या अच्छा नहीं है, ये अपनी सोच है। तो आपकी सोच क्या बनती है उसके आधार पर इसका उत्तर बनेगा। अगर आपको लगता है कि हाँ वाकई में ये अच्छा है तो इसमें आप इसके लाभ अंकित करेंगे, और आपको लगता है कि ये अच्छा नहीं है तो इसमें आप इसके दोष अंकित करेंगे। इस तरह से ये प्रश्न क्लियर हो गया है और आप गृह कार्य में प्रश्न अवश्य बनाएँगे और हमें भेज सकेंगे। तो ये तो हो गई हमारी आज की क्लास, और अब समय है मेंटीमीटर का। बच्चों को यदि किसी तरह की कोई शंका हो इसमें तो आप पूछ सकते हैं, हमसे सीधे जुड़ सकते हैं। पासवर्ड।
बच्चों, मेंटीमीटर में जुड़ने के लिए पासवर्ड है one five three nine six nine nine, पंद्रह उनचालीस उनहत्तर नौ, fifteen thirty nine sixty nine nine. इस पासवर्ड से आप मेंटीमीटर में जुड़ सकते हैं। बच्चे, क्योंकि बच्चों आप लोगों की कोई जिज्ञासा हो या कुछ जानना चाहते होंगे तो आप प्रश्न कर सकते हैं। बच्चों, एकाकी स्वामित्व या एकाकी व्यवसाय से संबंधित अगर आपकी कोई जिज्ञासा हो तो आप हमें फ़ोन से भी पूछ सकते हैं या हमारे व्हाट्सएप में भी अपनी जिज्ञासा डाल सकते हैं और पूछ सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर टाइम टेबल में दिया गया बच्चों, लेकिन फिर भी आपको बताना चाहती हूँ, आप लिख लीजिए nine nine two six eight two zero six one six. फिर से रिपीट कर रही हूँ, nine nine two six eight two zero six one six. इस नंबर पे आप पूछ सकते हैं। आपको स्क्रीन पे भी मेरा नंबर मिल जाएगा।
हम्म तो बच्चों, अब हमारा क्विज का समय है और जो आज अध्यापन किया जा चुका है उसी के आधार पे हम आपको प्रश्न पूछेंगे। पहला प्रश्न है, जब एक ही व्यक्ति व्यापार का स्वामी होता है तो उसे कहते हैं एकाकी व्यापारी, दोहरा व्यापार, साझेदारी और कंपनी। बहुत बढ़िया, सभी बच्चों ने सही जवाब दिया, एकाकी व्यापार इसका उत्तर है। प्रश्न दूसरा आपके स्क्रीन पर है, एकाकी व्यापार का दायित्व होता है, दायित्व यानी उत्तरदायित्व कैसा होता है? सीमित, असीमित, दोनों, इसमें से कोई नहीं। समय समाप्त आपका। <laughs> बच्चे बड़े कंफ्यूज है भाई। इसमें एकाकी व्यापार का स्वामी, एकाकी व्यापार का दायित्व जिसे उत्तरदायित्व कहते हैं, इसकी विशेषताएँ और इसके दोष दोनों में ये पॉइंट आपको मैं समझा चुकी हूँ कि एकाकी व्यापार का दायित्व है असीमित होता है, सीमित नहीं होगा क्योंकि सारे काम उसी को करने होते हैं। और काम करने के अलावा मैं आपको ये भी बताई थी कि उसके व्यवसाय से अगर किसी समाज की इकाई को, किसी सदस्य को कोई हानि होती है, नुकसान होता है, तो नुकसान की क्षतिपूर्ति या भरपाई उस एकाकी स्वामी को करना पड़ता है। तो ये कितनी नुकसान हो रहा है, कितने मात्रा में उसको नुकसान हो रहा है, इसकी भरपाई करने के लिए व्यवसाय की सारी संपत्ति तो दांव में लग जाती है, साथ ही साथ उसकी निजी संपत्ति भी उसके व्यवसाय में लगानी पड़ती है। इस तरह से एकाकी व्यापार का दायित्व असीमित होता है, इसे हम सीमित कभी नहीं कह सकेंगे। तीसरा प्रश्न आपके स्क्रीन पे आ रहा है, एकाकी व्यापार का लाभ है। अब लाभ क्या है आपको देखना है। व्यापार करना प्रारंभ करना आसान है, असीमित उत्तरदायित्व है, ठोस निर्णयन का अभाव है और अनिश्चित जीवन काल। हम्म इसमें आपको बताना था एकाकी व्यापार का लाभ। तो लाभ प्रारंभ करना आसान है, ये इसका लाभ है। आगे हम बढ़ते हैं, प्रश्न चौथा, व्यवसायिक संगठन का सबसे प्राचीनतम स्वरूप है, सबसे पुराना कौन सा स्वरूप है वो आपको बताना है। एकल व्यवसाय, साझेदारी, कंपनी और इनमें से कोई नहीं।
समय समाप्त। बहुत सही जवाब दिया। सबसे प्राचीनतम स्वरूप है एकल व्यवसाय। अब पांचवा और अंतिम प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ रहा है, एकाकी व्यवसाय का दोष है। अब दोष आपको देखना है। बड़े व्यवसाय के लिए अनुपयुक्त, दूसरा है ऋण पाना आसान, तीसरा है रोज़गार में वृद्धि और चौथा है स्वतंत्रता। दोष क्या है? आपका समय समाप्त। ये भी आप लोगों ने सही उत्तर दिया। एकाकी व्यवसाय बड़े व्यापार या बड़े व्यवसाय के लिए यह अनुपयुक्त होता है। तो इस तरह से आज के आपके पाँच प्रश्न यहाँ समाप्त होते हैं। अब स्क्रीन पे आप परिणाम भी देख रहे होंगे, जिन बच्चों ने तत्परता से सही जवाब दिया है। हम्म, सागर ने सबसे अधिक अंक प्राप्त किए हैं और वो इस तरह आज के क्विज का विनर है, कौन बनेगा बुद्धिमान में। सागर को हमारी तरफ़ से बधाई। इसी तरह आप हमेशा क्लास से जुड़ते रहिए और हमारी कक्षाएँ अटेंड करिए, अपने ज्ञान में वृद्धि करिए और घर में ही रहकर आप अध्ययन करते रहिए। कक्षा का यहीं पे समापन होता है बच्चों। नमस्कार।